Welcome back to my YouTube channel. भाई आप लोगों का हार्दिक स्वागत है इस वीडियो पे। आपने बहुत ही अच्छा किया कि इस वीडियो पे क्लिक किया, क्योंकि ये वीडियो जो है ना कोई YouTube trick, मैं देखिए बता देता हूँ पहले कि भाई इसमें कोई भी YouTube tricks वगैरह नहीं चल रहा है। यहाँ पे जो है ना कुछ और ही बातें आज मैं बताने वाला हूँ जिससे कि आपका बहुत ही फायदा होने वाला है। बेसिकली जिस किसी को भी ये वीडियो दिखेगा, ये वीडियो देख रहे हो, सभी का फायदा होने वाला है। अंदर से जुनून बैठेगा आपके मन में। और ये वीडियो खासम खास उन लोगों के लिए है जो कि मतलब थक चुके हैं यूट्यूब पे, या फिर आप एक या दो साल से काम कर रहे हैं, या फिर महीने दो महीने से काम कर रहे हैं और आप जो है ना मतलब मायूस हो चुके हैं यूट्यूब से, और आप नहीं सोचते हैं, आपको लगता नहीं है कि यूट्यूब में कुछ पोटेंशियल है कि नहीं। बट भाई यूट्यूब में एक्चुअली बहुत ही पोटेंशियल है। और बेसिकली इस वीडियो में इसी तरह के इसी के बारे में मैं पूरी बात बताना चाहता हूँ। और बेसिकली आप अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं इतना क्यों स्ट्रेस कर रहा हूँ इस टॉपिक पे और यूट्यूब को क्यों मैं अच्छा बोल रहा हूँ और कैसे मतलब क्या होता है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको जो है वीडियो को पूरा देखना है, समझना है मैं क्या बातें बताने वाला हूँ। डेफिनेटली आपको जो है ना इससे इंस्पिरेशन मिलेगा और डेफिनेटली आपका जुनून जो है ना फिर से आगे होगा, जुनून आगे होगा, ठीक है ना दोस्तों। तो भाई नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं यहाँ पे इसी तरह यूट्यूब के related tips and tricks रोजाना बताते रहता हूँ, चैनल रिव्यूज भी जरूर करता हूँ। तो भाई जो कुछ करना है आप मेरे वीडियोस वगैरह देखोगे पता चल जाएगा मेरा काम कैसा चलता है। तो ठीक है ना दोस्तों। तो अगर आपका जो है बहुत दिनों से काम कर रहे हैं, अगर आप मायूस हो चुके हैं, अगर आपको नहीं मतलब लगता है कि आपके वीडियोस मतलब फ्यूचर नहीं है, यूट्यूब में कुछ नहीं कर सकते हो, तो भाई इसको मैं गलत प्रूव कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसके लिए एक कहानी बताता हूँ भाई। ये एक बंदा था जिसको मैं बहुत दिनों से फॉलो कर रहा हूँ, मतलब बहुत सालों से उसके वीडियोस देख रहा था, और उसने एक दिन अपनी कहानी बताई। तो कहानी क्या थी भाई, वो जो है ना करीबन साढ़े तीन चार साढ़े तीन हाँ साढ़े तीन या चार साल से पहले यूट्यूब पे आया, काम कर रहा था। काम करते करते करीबन एक साल उसने मेहनत किया, बहुत ही अच्छा कमाया, मतलब व्यूज़ वगैरह जो है उनका ऑडियंस वगैरह सब्सक्राइबर्स वगैरह बहुत ही अच्छा हुआ, चैनल भी उनका मोनेटाइज हो गया और पेमेंट भी उनका मतलब मोनेटाइजेशन जो हंड्रेड डॉलर का होता है ना वो भी मतलब कलेक्ट हो गया था, बट उसको सिर्फ आने वाला था, बट उसका मोनेटाइजेशन पिन वेरिफिकेशन वगैरह में कुछ प्रॉब्लम हो गया था। और ये जो है ना वो बंदे का मैं देखो बताता हूँ कि उसने जो है ना बहुत ही बहुत ही कष्ट किया था। स्टार्टिंग से जब भी वो वीडियो बनाता था, एक मोबाइल लेकर के एक गली में खड़े होकर के वीडियो बनाता था, रोड के साइड में जाकर के वीडियो बनाता था, जंगलों झाड़ियों में जाकर के बैठ करके टेक्नोलॉजी वाले वीडियो बनाता था। और बंदा जो है ना एकदम एक गाँव है, गाँव से है, अभी भी बंदा एक गाँव से वीडियोस बनाता है, बट बहुत आगे बढ़ चुका है। तो भाई इतनी मुश्किल, उनके पास सही से मोबाइल नहीं था, कोई गाइडेंस करने वाला नहीं था, उसको कोई इंग्लिश समझाने वाला नहीं था, बेसिकली वो पूरा हिंदी में करता था। आपको पता ही होगा अगर आप कोई गांव से या फिर कोई विलेज रिमोट एरिया से, तो कि मतलब कितना मुश्किल होता है यूट्यूब को समझना, एल्गोरिथम को समझना, यूट्यूब के गाइडलाइंस को, ईमेल्स वगैरह को समझना और बातें करना, अपने बातों को ऑडियंस के पास पहुंचाना, ठीक है ना दोस्तों।
तो इतना सभी मुश्किल झेलने के बाद में भी एक डेढ़ साल के बाद में उसका चैनल मोनेटाइज हुआ और जब उसका जो पेमेंट आने वाला था उसमें पंगा हो करके उसका चैनल जो है ना मतलब मोनेटाइजेशन ख़त्म हो गया। चैनल रहा बट मोनेटाइजेशन ख़त्म हुआ। वो गलती वगैरह क्या हुआ कभी मैं अगले बार में बताऊंगा, बट ये सिर्फ जो है ना आपको मोटिवेट मिले, आप मोटिवेशन मतलब आप जो है ना आप क्या जुनून बनाए रखे, इसलिए मैं ये बात आज बताने वाला हूँ, यहाँ पे बता रहा हूँ बेसिकली। तो फिर क्या किया उसने जो है ना थोड़े दिन फ्रस्ट्रेट होकर के छोड़ दिया था पूरा काम वगैरह, यूट्यूब पे काम नहीं कर रहा था, आ, कुछ और करने लगा। बट होता ना दोस्तों, अगर आप साल भर मतलब यूट्यूब पे काम कर लिए ना, या फिर कोई भी मतलब अगर आप वो इंटरेस्ट से काम करते हो ना तो वो आपके खून और जज्बे में बस जाता है और वो जो है ना आपको हमेशा अंदर से बुलाते रहता है भाई इसको करो। अगर आप इंजीनियरिंग में मतलब फास्ट हो तो आपको इंजीनियरिंग काम हमेशा बुलाता रहेगा। अगर आप एक म्यूजिशियन हो तो आपको जो है म्यूजिक, गाने ये सभी बहुत अट्रैक्ट करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर आप एक बिजनेसमैन हो तो आपको जो है ना बिजनेस में हमेशा खींचता रहेगा कि भाई कुछ ना कुछ नया करते हैं, भाई कुछ ना कुछ होता है। तो ऐसा ही इस बंदे के साथ भी हुआ था, मतलब ये भी बंदा सोचा कि हाँ भाई चलो इसको करते हैं यार, फिर से करते हैं, करने में क्या जाता है पता है ही, मेहनत करते हैं। तो उस दिन से बस एक डेढ़ महीना उसने गैप दिया, उसके बाद में फिर से उसने जोश भरा, नया चैनल बनाया और पुराने चैनल वाले से वहां से कुछ सब्सक्राइबर्स वगैरह को अपने नए चैनल पे मूव किया, क्योंकि देखो पुराना वाला मोनेटाइज नहीं हो, हो रहा था और मोनेटाइज प्रॉब्लम होने के बाद में बेसिकली एडसेंस का पंगा अगर हो जाता है तो आप लोगों को पता ही होगा कि वह उसको फिर से यूज़ नहीं करना चाहिए, better new channel new AdSense account वगैरह क्रिएट कर लेना चाहिए। तो उसने जो है भाई नया चैनल बनाया, करीबन 200 सब्सक्राइबर इनिशियली उसको मिल गए थे करीबन तीन साढ़े तीन साल पहले जब इन्होंने मूव किया था, ये नया चैनल बनाया और उसके बाद में भाई ने वर्क करना लगा। तभी भी वो जो है मोबाइल से वीडियो शूट कर रहे थे, बहुत ही रिमोट लोकेशन से जा रहे थे, उनको एक एक वीडियो अपलोड करने के लिए मतलब कोसों दूर जाना पड़ता था, दूसरे जगह पे जा करके वीडियो जहां इंटरनेट मिलता हो वहां पे करना, सोच सकते हो। और उनका फैमिली जो है ना कुछ बड़ा खास फैमिली नहीं है, बहुत ही आ, मतलब क्या बोलते हैं, बहुत ही मुश्किल दौर से भाई साहब ने आगे बढ़ा है बहुत ही, बट आज तो है ना अच्छे मुकाम पे है। तो आप लोग जो है ना अगर ये सभी वीडियोस देखते हो कि आपको मतलब मन में पता ही चल गया मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ कि वो भाई साहब हैं मनोज दे। बेसिकली वो जो है ना सीरियसली उनके एज में जब उनका जज्बा देखता हूँ, जब उनके इस वीडियोस देखता हूँ तो मुझे बहुत ही पसंद आता है और बहुत ही इंस्पिरेशनल स्टोरी है उनका। तो भाई जिन जिनों को पता नहीं था भाई देखो ये स्टोरी है उनके लाइफ का, चाहे तो आप उनके चैनल पे जा करके चेक कर सकते हो, देखो उनसे मोटिवेशन लो और मेरे चैनल को भी देखो। मैं भी बहुत सारे दूसरे दूसरे चीज़ें बताते रहता हूँ जो कि शायद आपको दूसरे यूट्यूबर के चैनल पे ना मिले। नए हो तो भाई देखो, आजमाओ भाई, मुझे मेरा काम अगर अच्छा लगता है आपको तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके रहना। इसलिए मैं बोला था भाई देखो ये वीडियो जो है ना मैं कोई टिप्स ट्रिक्स वगैरह नहीं बताना, ये सिर्फ मुझे आपको मोटिवेट करने के लिए मतलब बात करने का मन हुआ कि आप लोगों से बात करूं, बताऊं। अगर आप मायूस हो चुके तो ना करें। जब मनोज दे एक गांव से, एक छोटे से जगह से जहां करके इतनी सारी लाइफ में चैलेंजेस हो, वहां से आगे बढ़ करके आज एक वन मिलियन का उसका सब्सक्राइबर बेस जब बना सकता है, तो भाई आप आप क्यों नहीं? इसका जवाब दीजिए मुझे कमेंट करके, आप कर सकते हो नहीं। अभी तक अगर वीडियो देख रहे हो तो आप यहां से ठान लीजिए, इस वीडियो से ठान लीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए कि भाई आप कर सकते हो नहीं कर सकते हो। भाई जो भी है फ्रैंकली जो भी मन में आता है बताइए। और आपका भाई तो हमेशा आप लोगों के लिए है ही, आपको हमेशा हेल्प करते रहूंगा, बताते रहूंगा, सजेस्ट करते रहूंगा चीज़ों को। तो एक साथ में मिलते हैं। अपना भी वन मिलियन का भाई टारगेट है भाई इस साल में, बहुत ही मतलब बहुत ही मुश्किल टारगेट मैंने रख लिया, बट इसी को ज़िंदगी का जोश कहते हैं। मैं हमेशा अपने जो भी लाइफ में, जो भी करियर में अभी तक करते आया हूँ, मैंने बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट बिजनेस की है, बहुत सारे कंपनी कॉर्पोरेट में काम किया हूँ, सेल्स में काम किया हूँ, यूट्यूब में भी काम कर रहा हूँ, मतलब बहुत सारे चीज़ें देखी है। और हर जगह मेरा जज्बा यही रहेगा भाई, आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है, कुछ करके दिखाना है। तो इसी मोटिव के साथ में भाई आप लोगों को भी मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मेरे साथ जुड़े रहें, करें इस तरह से। और दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी मोटिवेट करता है, अच्छा लगता है, तो भाई तुरंत वीडियो को लाइक कर दे, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मुझे लगता है कि आपके लिए और अच्छे से अच्छे कंटेंट मैं रोजाना लेके आता रहूँ, है ना दोस्तों। तो भाई साथ में करते हैं। अगर आप नए हो तो भाई यहाँ आपको सब्सक्राइब बटन तो जरूर दिख रहा होगा, सब्सक्राइब कीजिए। ये दो वीडियो आपके लिए मैं छोड़ते हुए जा रहा हूँ, इसको देखिए, समझिए क्या समझाने वाला हूँ, इसको अपने चैनल पर अप्लाई करके आप जो है अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में एक और बहुत ही बेहतरीन स्टोरी या फिर एक अच्छी ट्रिक के साथ में। तब तक के लिए आपका चैनल मस्त हो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। अपना इंडिया का नाम रोशन करेंगे, यूट्यूब में रैंक करेंगे भाई दोस्तों इस साल।